सही है हमारा यह जो प्रोजेक्ट था वो हमारे पास कुछ इस तरह है है यह होम पेज है हमारा ठीक ही है मैंदसन में यह लगावा है अबाउट में हमारे पास यह है ठीक है और इसी तरीकी से हमारे पास एक कॉंटक का पेज है यह वाला समझमारी यह बात मैंने आप सिखा था आपने होम का पीज बनाना है या बाउट का पीज बनाना है और एक कॉन्टैक का पीज बनाना है कुछ कहा था ठीक है अभी दर देखो दरा अभी दर देखो मैंने इसके उपर लगा दिया है एक स्लाइडर ठीक है और इसी तरीकी से मैंने इसका एक अबाउट का पेज बनाया है जिसमें मेरे पास यह इस तरीके से लिखा हुआ है ठीक है आपने भी कुछ इसी तरीकी से मनाना है contact का page है मारे पास यहाँ पर मैंने map नहीं लगाया है आप इस इधर map लगा सकते हैं home के page पर आपका जो है वो यह slider आ रहा है ठीक है बासमच मारी मैंने यहाँ पर चार pictures लगाएगे यह carousel लगावाए symbol carousel है ठीक है तो आप इसी तरीके से यहाँ पर लगावे ठीक है अच्छा यहाँ पर आप देख लो कि यह जो मैंने यहाँ पर इसको इस तरीके से लगाया है इसके बाद अगर मुझे admin का कोलना होता है तो हम यहाँ पर आगी जो हो slash करके admin को चड़ाएंगे आप यह अच्छी से जानते हैं क्योंकि हमारे पास यहाँ पर जो config का आता है ठीक है कि हमारे पास config का जो भी page है ठीक है admin header है यह रहा फुटर है यह layout है हमारे पास मैंने admin की चीज़ों के लिए इधर देख़ा admin का एक folder अलग कर रहा है admin का footer header और उसका dashboard और index index पर login का साम होगा dashboard या login होने के बाद हम dashboard पर आओगे और उस dashboard का header and footer होगा यह जो के layout बनकर इसके उपर apply किया जाएगा इतनी बास समझ में आई नहीं आई यहाँ तक को issue है ठीक है web.php के अंदर आप देख सकते हूँ कि जब मैं route पर जाके slash admin लिखूंगी तो मेरे पास क्या चलेगा admin.index यानि admin के folder से index का page चलेगा बास समझ में यह इसका admin panel है अभी इसके admin panel पर कोई काम नहीं हुआ ठीक है contact का जो काम है उस पर contact case में अगर आपने देखा था तो हमारे पास insert हो रहा था हो रहा था था ठीक है अब हम admin panel बना देऊं और contact का जो भी हमारा पास inside हो रहा है उसको हम select करके view करके check भी करेंगे समझ मारी यह बात तो हम यहाँ पर admin case पर हमारे पास एक login होना चाहिए जो प्रॉपर हमारा login चलता है तो हमें वो design करना है ठीक है तो आप भी design करो मैं भी design करेंगे इसको मैंने आड करा है ठीक है यहाँ अबना फॉर्म मराएंगे ठीक है यह आप देख लो किस तरीकिसे आड करते हैं इस तरह और यहाँ और जो जो टाइटल है यहाँ मैंने लिग दिया है admin panel यहाँ आपने अबना form design करना है जो भी आपके पास form है form design करने के लिए हम यहाँ पर कर लेते हैं div.container ठीक है और इसी तरीकी से div.trop सहीं है और div.call-md- मेरे पास यहाँ पर आ जाते हैं अब मैं दो column भी ले सकते हूँ एक भी ले सकते हूँ यहाँ आपकी मरजी है ठीक है अगर एक लेना है तो आप एक ले लो हमने कोई define नहीं किया कि action मेरे पास है क्या इसके बात यहाँ form के अंदर मेरे पास जो आएगा वो लोग-in करना है तो मैं यहाँ पर रख रही हूँ पूड़स्ट्रैफ 4 ठीक है डैस फॉर्म डैस इमेल से लोग-in करना है या आपको किसी भी चीज से लोग-in करना है उसके लिए आप यहाँ पर रख सकते हूँ ठीक है मैंने का इमेल नहीं है मिरे पास सिर्फ यूजर नहीं है तो मैं यहाँ पर कर सकती हूँ कि मेरे पास जो है वो input text है, input text के अंदर ये small वाला आएगा, इसको यहां से हटा देना, सिर्फ ये मेरे पास जो group है, form group यह रहा, और label पर मैंने यहां पर लिख दिया है, user name, ठीक है, और ये इस तरीकी से हमने इसको कर दिया, ये वाली hit if हमारे पास यहां पर नीचे copy होगी, इसी तरीकी से नीचे यहां पर मैंने paste करना है, अब मेरे पास यहां पर क्या होगी तो type इसकी क्या होगी, ये भी मेरे पास क्या होगी, पास वर्ड होगी, ठीक है, अच्छा, अब इनके उपर ाइडी लिगी है, ठीक है, ये ये आडी वगार हमें चाहिए नहीं, और ये अबिनी चाहिए एक प्लेशोर्डर चाहिए अगर चाहिए तो समाइब लाघा सकतें मैंने सब्लेशोरनेम- बस्क Déo ct Ano और यह मेरे पास का है pagS又 किया है付 पास्वेट लाया निव्क का समिन को बटन होगा तो mad यहां भी लिखूंगी bootstrap 4, form, submit, तो मेरे पास यह submit का आ जाएगा, ठीक है, और submit में लिख दूगी कि भाई यह login पे काम हो रहा है, ठीक है, button primary है, इसको मैंने open करा, यहां पे आ जाओ, इसको refresh करा मैंने, ठीक है, यह मेरे पास यह बना वा, ठीक है, उपर heading चाहिए मुझे, तो मैं यहां heading apply कर सकती हूँ, यह जो मेरी raw है, इसके अंदर मैं एक और raw बना सकती हूँ, with.raw, ठीक है, raw तो आपके पास क्या हो सकती है, multiple हो सकती है, इस raw के अंदर मैंने जाएगे, यहां पे heading 3 यूज़ करी है, और इसमें मैंने जाखे लिख रहा है, login, admin login, admin login, इसको थोड़ा सा centerize करना है, class लगा देती हूँ मैं इस पर, text, center, इस तरह सेफ करा, refresh करा, यह तो इसकी width का कुछी शूब का, byडश, एम्डी डश, साही है, इस under हो गया, style है मेरे पास, margin, top, 100 pixels सही है अब दर देखो ठीक है ये center हो गया था 100 pixels करके इसको यहां करा अब ये 6 के उपर है इसे थोड़ा सामें move कराना है थोड़ा center करना है तो जो मेरे पास ये raw है सही है style margin auto सही है margin मैंने इसकी क्या खरी है auto करी है तो ये मेरे पास इस तरीके से adjust होगे है center हो क्या आगिया है समझ महीं बात अच्छा अब मैं चाहरी हूं कि लोग इन हो मेरे पास तो लोग इन होने के पास मेरे पास dashboard आना चाहिए अब ये कह रहा है कि get and head इस पे मौझूद नहीं है मत्तब इसका बागी का कोई method ही मौझूद नहीं है तो अभी हम इसको set कर देते हैं ठीक है तो मैंने यहाँ पे कहा कि लोग इन होना है तो हमें लोग इन होने के बाद हमारे पास कौन सा कोई page यह कोई चीज हमारे पास चलना ही चाहिए ठीक है अभी action के अंदर भी इस पे कुछ नहीं लिखावा है यहाँ margin भी हमारे पास थोड़ी सी यह नीचे आएगी जैसे हमने यहाँ पे margin मैंने इधर दी ना heading के ओपर टॉप दीए इसी तरीके से मैं यहाँ पे margin जो है वो bottom भी दोगी ठीक है तक यह थोड़ा सा gap के लिए ठीक है यह मेरा login का page है ठीक है forget passport जो लिखना है आप इसको इस पर लिख सकते हो ठीक है वैसे ही आपकी जो है वो website है वो यह रही ठीक है admin panel इधर रखा मैंने ठीक है login होने के बाद हमें जो आना है वो dashboard की उपर आना है किसकी उपर आना है dashboard की उपर आना है तो login में में मेरा username पासवर्ट जो भी होगा वो हम check करेंगे जैन उसके बाद जो हम move करके आएंगे अब आप यहाँ पे देखो जो मेरा contact का page था तो यह website के contact की page की बात करी हूँ उसके उपर हमने जो है वो कुछ इस तरह लिखा था कि जब हम data receive कर रहे थे नहीं था ना हमने data जब receive करा था तो हम login जब करेंगे तो जैन सी बात है कि हम कही न कहीं इंडेक्स है ठीक है नॉर्मल contact नहीं है जैसे इंडेक्स का page है अगर आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पी जो हम उपपर type करते है contact पे वो यह चीज़ पूछ रहोते है कि यह आपने यहाँ पे क्या type कर रहा है इसी जरीकी से मैंने यहाँ पे बनाने है curly bracket ठीक है और curly bracket बनाके आपने यहाँ पे क्या देना है जिस तरह url है हमें कोई भी url पास करनी है तो मैं यहाँ पे पास कर सकती हूँ तो मैं url है हमारे पास ठीक है url के अंदर जो उपर आपका navigate करके जो चल रहा है आपने वो define करना है round brackets admin slash ठीक है ठीक है यहाँ रहा है admin slash तो मैं यहाँ पे भी क्या लिखूँगी admin slash इत्ती बास अरज मैं अब जिस तरह मैंने contact का controller बनाया था इसी तरीकी से मैंने admin login के लिए भी controller और बागी की चीज़े बनानी है समझ मैरी यह बात क्यूंकि code तो मुझे करना है model class ही बनानी पड़ी के लिए data उसका कहीं जान ही रहा है उसका कही data जान ही रहा है स्रिफ वो check हो रहा है सही है model से तो नहीं बनेगा इसको stop करना पड़ेगा ctrl c press करूंगी ठीक है यह controller बनानी के लिए होता है model बनानी के लिए controller बनानी के लिए एक controller करना है लेकिन अब जो controller मैं बनाऊंगी वो क्या है admin login admin login ठीक है मैंने क्या रख़ा इसका नाम admin login controller ठीक है और इसको मैंने यहां पर इस तरीके से यह चला दे अब इसने बोला है कि यह created हो गया है successfully created हो गया अगर यह successfully created हो गया है controllers के अंदर यहां आ रहा होगा admin login controller अब इसके अंदर एक मेरे पास index है और एक मेरे पास create आ रहा है ठीक है तो मैं जो इसके extra method है न वो तो पहले में हटा थीक है index ही क्या होगा मुझे वो पीछ दिखाएगा कौन सा वाला login वाला ठीक है इसके बाद form just submit होगा तो यह जाएगा store पे लेकिन store नहीं करेगा बल्कि क्या करेगा match कर रहा है ठीक है न यह destroy करना इसे contact controller पे आओ जिस तरह हमने यह यह लिखाता है return view करके कहा जा रही है contact के page पे जा रहा index कहा जाएगा admin.index से यह यह कहा return होना है इसको dashboard पे return होना है इसको किस पे return होना है dashboard पे return होना है लेकिन if or else की condition के बहाफ पे if है और इसी तरीके से 쓰 अगर login failed होगा तो यह वापिस index पे रहेगा अगर login successfully होगा तो यह कहा जाएगा यह हम अभी request की चीज़ों को चेक करते हैं कि हमें यह किस तरह करना है जैसे यहाँ पर हमने request चेक करीड़ना कि भाई दिस्टॉट वालिडेट करो नेम और पासवाड होगा तो हम यही चीज़ कॉपी कर लेते हैं कॉपी करने के बाद यहाँ पर मैंने इधर ही उपर पहले यहाँ उपर प्लेस करो प्लेस करने के बाद अब हम यहाँ पर जो देख रहे हैं वो नेम नहीं है वो मेरे पास जो भी है ठीक है वो यूजर नेम है ठीक है फॉर्म से यह चीज़े मैच करोगे की तो अगर आप यहां लाकि च वैर्ट टेक्स को इंदर या पर राखा कार्णा दूसरा मेरे पास क्या है इसे कॉपी कर अर्छ मेरे यहां लाकि चेक कर ऐए यह पास्वट टेक्स ठीक्त यह धोना आपके पास होच लाजमी है इसके बाद आप if की condition के अंदर जब match करने लगोगे तो match करने के लिए फिर आप इसी तरीके से use करोगे यार है नजर ठीक है तो इस तरह आप लिखोगे कि request के अंदर का जो भी नाम है वो इस तरह use करना है तो हमने यहाँ पर भी क्या लिखना है dollar request ठीक है long user equals to equals to admin ठीक है and dollar request password यहाँ पर हमारे पास यागया ठीक है यहाँ पर हमारे पास यागया ठीक है यह इस तरह जो हमारे पास आ रहा है ठीक है पास्वेट का यहाँ आप देख सकते हूं यह match इसी तरीक है ठीक है email text जो भी है यह तो value equal कर रहे ना तो वहाँ value आप दिफाइन कर रहे हो तो मैंने यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर रहेगा ठीक है अब आज़ाओ इसके पास के उपर जो वाब.config है ना वाब.config से ही चीज़ा चलती है आपकी ठीक है तो हमारे पास यहाँ रहेगा cloud के अंदर आप आते हूं web.php जिस तरह मैंने यहाँ पर यह तिया हुआ है कि भी slash contact लगाते है तो हमारे पास यहाँ पर हम यह कहेंगे कि हम admin panel खोल रहे है तो मेरे पास क्या होगा slash admin होगा सही है यह वाला क्या हो जाएगा comment हो जाएगा और उधर हमारे पास controller का जो भी नाम है हमारे पास क्या है admin controller कॉपी करा है मैंने यहाँ लागे मैंने इसका नाम प्लेस करा है उपर अगर भी को तो contact controller जिस तरह दिया हुए ना इसी तरही किसे मुझे यहाँ पर वही देना है use के बही मेरे पास जो मिलेगा वो कहां पे मौझूद होगा HTTP ठीक है slash controllers slash login controller ठीक है इस तरही किसे आप यह add करा हुए इसके बाद आप यहाँ पर कर दो php artisan serve और इसको चला एक में जरा dashboard का जो page है ना उसके मैं कुछ लिख दूँ वरना फिर मुझे पता भी नी चलेगा कि खुला भी है या नहीं खुला है ठीक है हाँ एक adding देते नहीं ठीक है save करा admin या यह dashboard ठीक है login होने पर और अगर मैं हाँ पर गड़त password डालती हूँ और login करती हूँ तो मैं same इसी पर राज़ी है यह बास समझ में आई ठीक है यहां दग को इशू करो इसे pictures के लिए करना यह होता है कि public का जो folder है public का folder है इसके अंदर एक images का मैंने folder बनाया और इसके अंदर मैं अपनी images रखूँ गए सही है public के folder के अंदर एक images का folder आपने खुद बराना है और उसके अंदर अपनी images रखनी है अब इसका इस्तमाल हम कैसे करेंगे यहां तो हमने रख दिया सही है इसका जब हम use करेंगे वो हम use किस तरह करेंगे यह मैं आपको बता देती हूँ एक about का page कोल का जहां मैंने picture का इस्तमाल किया हुआ है ठीक है यहां पे आप image के source पे जाके लिखते हूँ urn करली bracket में और bracket में लिखोगे यानि slash images का मैंने एक folder बनाए इससे पहले का मतलब है यानि public के बाद आप जो भी folder बनाएंगे ठीक है वो आप इस तरह लिखेंगे अगर direct public में डालूँगी तो direct picture का नाम लिखूँगी मैं ठीक है मैंने का public के अंदर images का एक folder है उसके अंदर about.jpg लगी विए तो यह picture की ways, hide, style फिर आप दे सकते हो source आपको इस तरही के से देना होता है इमेजेस के अंदर अगर कोई और folder बना होता तो slash log के उस folder का नाम लिखती है समझ माई बात अगर मैं यहां से इधर देखो अगर मैं यहां से कोई भी picture इस तरही के से यहां पर रख के drag करती हूँ ठीक है तो यह यहां open होगी ठीक है इसका कोई path नहीं आएगा यह मैं पहली बजाती हूँ ठीक है कि यह मैं समझीगा कि यहां drag करा तो यहां इसका path उठकिया जाएगा ठीक है अगर आप यहां पर आ भी जाते हो सही है और यहां पर इस पर आने के बाद अगर हम कड़ भी रेते copy relative path तो जब मैं इसको यहां पर paste करूँगी तो relative path में यह आता है समझ मैं आ रही है बात तो यह आपको नहीं लिखना है आपने सरफ images से start करना है public का जो folder है वो directly targeted होता है ठीक है तो URL करके इस तरीके से आप define कर रहे है समझ मैं आ इस बात अब जैसे मैंने slider लगाया वह है index के page के उपर ठीक है यानि जो मेरा home page है इसके उपर जो slider लगा वह है उसमें भी हमारा पास इस तरीके से यह लगावा है ठीक है समझ भाई बाग